हाय गाइस, बेटा अब अपन लोग ना हमारे थ्री डी फिगर्स के ऊपर आने वाले हैं। थ्री डी फिगर्स मतलब क्या हो जाते हैं बेटा? देखो अपना जो पेपर पे बन जाते थे ट्रायंगल ट्रायंगल जो रहते थे या सर्कल रहते थे, स्क्वायर रहते थे, रेक्टेंगल रहता था, कोई ट्रपेजियम वपेजियम था या क्वाड्रिलेटरल था, ये सब के क्या था बेटा अपने टू डी फिगर्स थे। अब थ्री डी फिगर्स कैसे हो गए बेटा? बेटा जैसे क्यूबॉइड, क्यूबॉइड पता है ना आपको, माचिस की डब्बी वाला, वो क्यूबॉइड, ठीक है। अपन ऐसा बना तो लेते हैं ये ऐसा वाला, बट क्या एक्चुअली ऐसा रहता है क्यूबॉइड, ये अपन थ्री डी जैसा दिखने वाला बना रहे हैं। या क्यूब हो गया, या इस साल अपन तीन ही देखने वाले वैसे एक और सिलेंडर हो गया, ये ये सब बेटा थ्री डी फिगर्स होते हैं। अब बेटा देखो ये इन फिगर्स में ना अपन लोग क्या सीखने वाले हैं इस साल, अपन देखने वाले एरिया निकालना, एरिया भी दो तरीके का निकालना सीखेंगे और एक वॉल्यूम, सॉरी वॉल्यूम। सर एरिया दो कौन से तरीके के निकलना, निकालने सीखेंगे बेटा अपन, एक ना लैटरल सरफेस एरिया जिसको हम लोग आगे कर्व सरफेस एरिया जैसा भी यूज करने वाले, या तो वो या टोटल सरफेस एरिया निकालना सीखने वाले हैं, और वॉल्यूम। बेटा इनमें डिफरेंस क्या होता है लैटरल कर्व्ड और ये टोटल में, वो सब कुछ देखेंगे, आप टेंशन मत लो। सबसे पहले अपन किस चीज़ की बात करते हैं, अपन अपने क्यूबॉइड फिगर की बात करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो बेटा प्लीज ये क्यूबॉइड देखो मैं कैसे बना रहा हूँ, आपको बनाना नहीं, एक बार रुक जाइए पहले देख लीजिए पूरा पूरा। ये बेटा एक अच्छा एक क्यूब दिख रहा है अपना, क्यूबॉइड जैसा है मान लीजिए, ठीक है। अब गाइस आप लोगों को कभी क्यूबॉइड रहा तो आप जो अपना क्लासरूम वगैरह होते हैं उसको इमेजिन कर सकते हैं, ठीक है, या फिर Ace It Academy का अपने जो अपने क्लासरूम वगैरह है वो, या फिर घर का जो रूम होगा उसे आप इमेजिन कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए बेटा अब इसमें क्या हो जाता है ना, ये देखिए एक एक समझो मैंने एक और बना लेता हूँ जिससे आप लोगों को और अच्छे से हो जाए। सॉरी गाइस, अब थोड़ा बेटर बनने वाला आप लोगों के लिए। यस ठीक है, ये देख लीजिए अब ये क्यूबॉइड जैसा लग रहा है। अब गाइस देखिए इसमें ये चीज़ जो है मेरी, ये लाल कलर में जो मैंने पेंट किया है ये लेंथ है मेरा, ठीक है। अगर वो लेंथ है बेटा तो ये भी तो मेरा लेंथ होने वाला है, दोनों इक्वल लेंथ के रहेंगे। रादर ये वाला भी इसके ऊपर वाला भी तो मेरा लेंथ ही रहने वाला है, एंड गाइस ये वाला भी, ये ये भी मेरा क्या रहेगा, लेंथ ही रहने वाला है। चलो ठीक है, सबके एल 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 से आप रिप्रेजेंट कर लेंगे। फिर ये ब्लू कलर से देखिए ये, ये जो है ये मेरा ब्रेथ हो जाएगा, क्यूबॉइड का, ये भी ब्रेथ हो जाएगा। ज़्यादा देखा जाए तो ये भी ब्रेथ हो जाएगा, ये भी मेरा ब्रेथ ही रहेगा, ठीक है। और सर अब क्या, अब ये देखिए ये ग्रीन कलर से जो कर रहा हूँ मैं, ये मेरी हाइट बन जाएगी। वैसे ही बेटा ये भी मेरा हाइट बन जाएगा, ये भी मेरा हाइट हो जाएगा, एंड गाइस ये वाला भी मेरा हाइट हो जाएगा। फेयर इनफ यहाँ तक है। अब देखो बेटा अपन लोग ना अलग अलग फेसेस का एरिया निकालने वाले हैं। <coughs> फेसेस समझते ना आपको, देखो जैसे ये एक फेस हो गया पूरा का पूरा वाला, ये ज़मीन एक फेस हो गई अपनी, या फिर अपना ये वाले साइड की दीवार एक फेस हो गई, या फिर ये वाले साइड की एक दीवार फेस हो गई, ये ये ऊपर जो सीलिंग है वो फेस हो गई, ये देखो ये पीछे वाला, ये छः फेसेस अपने, छः फेसेस के अपन लोग एरिया निकालने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले देखो जो सबसे सामने वाले, देखो एक सेकंड, पहले तो मैंने एल बी एच वगैरह लिखना शुरू करता हूँ आप लोगों के लिए। देखिए जो रेड कलर से लिख रहा हूँ ये पूरे कलर, ये लेंथ है बेटा मेरा, ठीक है ना। जो मैं ब्लू कलर से लिख रहा हूँ बेटा ये सब की सब मेरे ब्रेथ है, और जो ग्रीन कलर से मैं लिखने वाला हूँ ये सब की सब बच्चा लोग मेरी हाइट्स है। फेयर लिया। अब देखो ये सबसे सामने जो मुझे दिख रहा है ना ये, ये मान लीजिए इसका एरिया कितना होगा बेटा अगर मैं निकालना चाहूँगा तो, इसको मैं फेस वन या फिर रुको, इसको भी कैसे आप लोगों को और ईजियर दिखाने के लिए बेटा मैं देखिए ए बी सी डी, इसको ई एफ जी एच ऐसा कुछ लिखा है मैंने, ठीक है। अब देखिए मेरा बच्चा लोग face A B C D, area of A B C D, बेटा ये क्या बन रहा है ए बी सी डी अब टू डी में देखो ए बी सी डी क्या बन रहा है मेरा, रेक्टेंगल बन रहा है। रेक्टेंगल का एरिया यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये मल्टीप्लाइड बाय ये, मतलब एल इंटू एच हो जाएगा, ठीक है सर। अब इसी के बिल्कुल एग्जैक्टली पीछे वाला यानी ये ई एफ जी एच जो है बेटा, ठीक है, मैं अब देख रहा हूँ area E F G H, देखो ये हो जाएगा लेंथ और ये हो जाएगा क्या इसका हाइट, तो इसका भी एरिया कितना हो जाएगा एल इंटू एच हो जाएगा। समझा ये चीज़। अब गाइस अपन लोग ना इसका देखते हैं ये, ठीक है। अब देखो मैं ये वाली दीवार का एरिया देख रहा हूँ, area A D F E, देखो ये हो जाएगा ब्रेथ और ये कितना हो जाएगा मेरा हाइट, तो आंसर हो जाएगा बी इंटू एच। वैसे बच्चा लोग अब ये वाले का एरिया लिख रहा हूँ मैं, वो क्या है area of B C G H, बेटा ये भी रेक्टेंगल ही है, तो देखो ये क्या है ब्रेथ और ये क्या है अपनी हाइट, तो बी इंटू एच ये भी हो जाएगा, चलो ठीक है। अब बेटा मैं फ्लोर का एरिया देख रहा हूँ, ठीक है ना, ये फ्लोर देखिए, फ्लोर का है मेरा area D C G F, बेटा वो कितना हो जाएगा एल इंटू बी हो जाएगा मेरा, फेयर है यहाँ तक के। अब ये ऊपर वाला वो कितना हो जाएगा बेटा मेरा ए बी एच ई, Area A B H E, वो भी देखो एल इंटू बी ही हो रहा है। अगर आपने नोटिस किया होगा आमने सामने वाले का एरिया सेम हो रहा है, तो मतलब मान लो मेरे सामने वो छोटी वाली दीवार है, बाजू में बड़ी वाली दीवार है, ठीक है, और ये ऊपर नीचे है, मतलब मान लो मैं कुछ ऐसा फेसिंग हूँ, मेरा चेहरा इधर है, ठीक है, तो देखो अभी मेरे आजू बाजू के दोनों दीवारों का एरिया कितना हो रहा है, यहाँ का भी एल एच है, यहाँ का भी एल एच है, नहीं देखो ये वाला एरिया और ये पीछे वाले बड़े का एरिया, दोनों के दोनों कितने वाले बच्चा लोग मेरे एल एच एल एच हो रहे हैं। आमने सामने वाले, आमने सामने वाले में सामने वाले बी एच हो रहा है, पीछे वाला भी बी एच हो रहा है, और ऊपर और नीचे वाले कौन से कौन से हो गए बेटा, ऊपर वाला भी एल बी हो गया, नीचे वाला भी एल बी हो गया, ठीक है। देखो बेसिकली मैंने आपको पूरे छह दीवारों का एरिया बता दिया। अब बेटा देखो अपना जो अपन बोलते हैं ना लैटरल सरफेस एरिया, तो थोड़ा सा मैं बाजू में शिफ्ट करता हूँ। बेटा लैटरल सरफेस एरिया का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। बेटा लैटरल सरफेस एरिया मतलब चार दीवार, चारों दीवार का एरिया, ऊपर का और नीचे का इंक्लूड नहीं करता अपन। तो देखो मेरा लैटरल सरफेस एरिया बेसिकली क्या होने वाला है, वो ये वाला वॉल का एरिया होगा, प्लस ये पीछे वाली वॉल का एरिया हो जाएगा, प्लस ये वाली वॉल का एरिया हो जाएगा, प्लस ये वाली वॉल का एरिया हो जाएगा। तो मैं बेसिकली लैटरल सरफेस एरिया क्या होगा, देखिए ये जाएगा एल एच, उसके पीछे में भी एल एच, सामने वाला बी एच, पीछे वाला भी बी एच। तो बेसिकली बच्चा का मैं देखूंगा तो मेरा आंसर क्या होगा, two times L H plus two times B H. Distributive property का उल्टा यानी कॉमन अगर मैं निकालूंगा तो टू एच कॉमन निकलेगा, ब्रैकेट में क्या बचेगा एल प्लस बी बचेगा। तो मेरा लैटरल सरफेस एरिया क्यूबॉइड का कितना हो गया, two H L plus B, खत्म। समझाया क्या हुआ बेटा आपको, ये सिर्फ चार दीवारियों का एरिया कितना हो गया, two H L plus B. Lateral surface area का मतलब समझिए आप लोगों को। चलिए ग्रेट। अब बेटा देखो, अब मैं टोटल सरफेस एरिया, नाम में ही है टोटल, तो क्या है पूरा, चार दीवारी तो ही, ऊपर का भी और नीचे का भी वो निकालने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए अब मेरा टोटल सरफेस एरिया हम टी एस ए करते हैं। तो देखिए आजू बाजू वाले जो बड़े दोनों दीवार थे ना, L H plus L H, आमने और सामने वाले मेरे B H and B H, ऊपर और नीचे वाले भी दोनों के दोनों यानी एल बी प्लस एल बी। तो फाइनल आंसर कितना जाएगा, two L H plus two B H plus two L B. देखा जाए तो और बस सिर्फ और सिर्फ टू कॉमन निकल रहा है बेटा मेरा, कॉमन निकाला, आंसर क्या गया L H plus B H plus L B. तो बेटा मेरा टी एस ए भी आ गया। समझा क्या हुआ है पक्का? देखो आपको फॉर्मूला रटा हुआ नहीं भी रहता आप फट से निकाल सकते हो। कैसे? अपने को अगर एल एस एन चार दीवारी पूछा है, ठीक है, वैसे रटा हुआ नहीं रहा आपको निकालना है तो बहुत ज़्यादा अच्छा है कि अपने को क्वेश्चंस में और भी बहुत कॉम्प्लिकेशन आएंगे जो मैं बताने वाले हूँ आपको। देखो आपने उसे चार दीवारी पूछा है उसने, यानी एल एस ए पूछा है, तो देखो ये आजू बाजू L H L H two L H, ये टू बी एच, फिर H comma two H comma लिखा two H L plus B, ये आंसर अपना आ जाएगा। नहीं सर हमें तो टी एस है मतलब पूरा पूछा है, तो ठीक है two L H two B H और ऊपर नीचे का, ऊपर नीचे का टू एल बी, उसे सॉल्व किया टू कॉमन निकला, ये बन जाएगा।
समझा ये चीज़ क्या हुई है गाइस? मेरा सजेशन ये है बेटा, आप लोग प्लीज़ ये चीज़ को ऐसे ही बनाइए। आपसे कलर्ड पेंसिल वगैरह मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ बेटा, बट एटलीस्ट आप ये ऐसा बनाएगा तो आप लोगों को खुद को अच्छा हो जाएगा। प्लस यही चीज़ अपने रूम, जिस रूम में बैठे हो, अगर वो क्यूबॉइडल शेप का है तो उससे देख लो, या माचिस लेकर आ जाओ अपना, माचिस का जो डिब्बा होता है उसमें देखना, ये एल है, ये बी है, ये एल है, ये बी है, ये एच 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 एच, ऊपर का भी ऐसा करके फिर आप समझोगे, आपको बहुत अच्छे से समझेगा, ठीक है। तो बेटा प्लीज़ एक न्यू पेज पे आप लोग एक एक पेज छोड़ दो, पहले एक पेज छोड़ो, आपको बताता हूँ क्यों, चलो पहले बता देता हूँ। देखो अपन लोग ना ऐसा फॉर्मूला चार्ट बना रहे हैं अपने खुद के लिए, ठीक है। देखो अपना क्यूबॉइड का अपने को दो बार चल गया, एल एस ए क्या है, टू एच ब्रैकेट में एल प्लस बी है, उसका टी एस ए है two L H plus B H plus L B है, ठीक है। वॉल्यूम अपन बाद में देखने वाले हैं, अभी अपन ये दोनों भी फॉर्मूला देखने वाले हैं वैसे, ठीक है। तो आप पहले एक काम करो, ये ऐसा चार्ट बनाओ पॉज करके, ग्रेट, ये चार्ट बन गया ना बेटा अपना। अब एक काम करो, ये जो आप लोग मैं सरफेस एरिया ये जो दिखाया बच्चा लोग, इसको प्लीज पॉज करके आप लोग बना लो। गुड। तो गाइस ये अपना किसका हो गया बेटा, ये हो गया अपना क्यूबॉइड का। बट बेटा पता है क्या, क्यूबॉइड में ऐसा नहीं होने वाला कि या तो चार दीवारी पूछेगा या आपको टी एस ए पूछेगा, आपको और कुछ भी पूछ सकता है। जैसे कैसा पूछेगा आपको कि मैं पेंटिंग करने वाला था, ठीक है, तो मैंने चार दीवारी को पेंट किया और सीलिंग को पेंट कर दिया। गाइस थोड़ा वो फ्लिकर हो रहा है, सॉरी क्या, देखिए चार दीवारी को पेंट किया और सीलिंग को मैंने पेंट कर दिया, तो उससे क्या, तो अपने को अब एरिया निकालना है। तो गाइस प्लीज देखिए, अपनी चार दीवारी का तो एरिया मुझे पता है, तब मेरा एरिया क्या होने वाला है, चार दीवारी का एरिया क्या था, देखिए सर आजू बाजू टू एल एच, आमने सामने वाला क्या था टू बी एच, और ऊपर नीचे वाला क्या है, सिर्फ वन एल बी है, ऊपर नीचे नहीं है ना इसलिए वन एल बी लिया, तो ऊपर ही है तो वन एल बी हो गया। समझा आप लोगों को? मतलब अगर मुझे चार दीवारी और एक सीलिंग का करना है तो बेटा रट नहीं सकते आप लोग, ठीक है ना। चलो नहीं, अब ये नहीं सर, अब हमें पेंटिंग करना था, तो देखिए मैंने क्या किया है, वो दोनों बड़े वाले जो थे मेरे साइड्स वो किया है, मेरे एक ही छोटे साइड को किया और एक सीलिंग को किया है। मतलब आप लोगों ने अब क्या किया है, ये देखिए ये इसको पेंट किया है, साथ ही साथ में बेटा इसको पेंट किया है, इसको पेंट किया है और ये छज्जे को पेंट किया है। अब बताओ अब एरिया क्या हो रहा है, तो बेटा रट थोड़ी सकता है, वो खुद बनाना पड़ेगा ना। तो कोई दोनों बड़ी दीवारी मतलब टू एल एच हो जाएगा, एक पीछे में छोटी वाली दीवारी मतलब वन बी एच हो जाएगा, और मेरा सीलिंग को किया है तो वन एल बी भी हो जाएगा। वन एल बी लिखो या सिर्फ एल बी लिखो, आपके ऊपर है। समझा ये भी क्या हुआ है? श्योर। तो देखो बेटा ये ऐसे अलग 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 अपन फॉर्मूले बनाते हैं, तो बेसिक आपको एल एस ए पता होना चाहिए और टी एस ए पता होना चाहिए। बच्चे जो अपने को खुद बनाने पड़ेंगे अपन तब की तब बनाने वाले हैं, तो उसका टेंशन मत लो, फाइन। तो गाइस अगर ये नहीं लिखा है आप लोगों ने अच्छे से तो प्लीज़ एक और बार पॉज करके आप लोग अच्छे से इस चीज़ को पूरा पूरा लिख लीजिए। ग्रेट। अब बेटा ये तो अपना कौन सा हुआ, ये अपना हो गया क्यूबॉइड। अपन क्यूब करेंगे, क्यूबॉइड भी क्या है, क्यूब ही है, पर इसमें हर एक साइड इक्वल हो जाती है। तो देखिए अपना जो डाइस वगैरह होता है ना, जो खेलते हैं लूडो वूडो, उसके अंदर जो यूज होता है क्यूब।
अब देखिए बेटा इसमें हर एक साइड मेरा S S S S S S S S, ये एस, ये इसका एस, ये इसका एस, ये इसका एस रहेगा। इसमें हर एक फेस देखो स्क्वायर आएगा, हर एक फेस का एरिया एस स्क्वायर हो जाएगा। तो देखो अपने जब लैटरल सरफेस एरिया कितना ईजी होने वाला है। इसका लैटरल सरफेस एरिया देखो, ये दिवाली का एरिया कितना होगा, एस स्क्वायर, ये पीछे वाली दिवाली का, दिवाली नहीं, दिवाली का एरिया भी एस स्क्वायर होगा, इसका भी एस स्क्वायर, इसका भी एस स्क्वायर, तो टोटल मिला कितना हो जाएगा फोर एस स्क्वायर। और यही चीज़ ना तो पूरे का पूरे इसका देखो छः साइड्स है, मेरा टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा सिक्स साइड स्क्वायर, खत्म। इसका भी डेरिवेशन अपने कर लिया। डेरिवेशन पूछता नहीं एग्जाम में, बट आप लोग ये बना लो, फिर चार्ट में भी आप एंट्री कर लेना। चलो पॉज करो और कर लो इसका भी। ग्रेट, मैं एक बार चार्ट में अपने लिए भी लिख लेता हूँ मैं। ये देखिए ये क्या था मेरा फोर साइड स्क्वायर था, ये सिक्स साइड स्क्वायर, ठीक है। अपन बेटा सिलेंडर जो है वो अपन नेक्स्ट सेशंस में देखेंगे अपन लोग। अब अपन जब नेक्स्ट सेशन में आएंगे ना बेटा, अपन इसके ऊपर अलग अलग क्वेश्चंस करने वाले हैं। अपन एनसीईआरटी के भी क्वेश्चंस करेंगे, बाहर के भी कई सारे करने वाले। तो गाइस आपसे रिक्वेस्ट क्या है, प्लीज़ एक बार फॉर्मूला जैसे बनाया है कैसे बनाया है वो समझ लीजिए, थोड़ा सा आगे कॉम्प्लिकेशंस अपने को आने वाले हैं, ठीक है। तो प्लीज़ गाइस ये जो सेशन था इसको थोड़ा इज्जत दो, क्योंकि ये चीज़ नाइन्थ में वापस से आने वाली है। नाइन्थ में आपको और फिगर्स आएंगे, कौन से कौन से आएंगे बेटा, कोन, स्फीयर, हेमिस्फीयर आने वाला है। फिर टेंथ में एक और नया फिगर आ जाएगा, तब की तब देखेंगे अपन, अभी एट्थ का संभालते हैं, ठीक है। चलिए गाइस नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं, बाय बाय।